हेलो, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sailor Anchor पे। मैं हूं आपका दोस्त, आपका साथी, आपका सलाहकार अभिषेक मिश्रा। आज जो मैं वीडियो लाया हूं दोस्तों, इसमें हम बताएंगे डिफरेंस जो है indian navy और merchant navy में। तो indian navy हो या फिर इंडियन एयरफोर्स हो, इंडियन आर्मी हो या फिर आप merchant navy में क्या डिफरेंस है, तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे। वीडियो इंटरेस्टेड है, काफ़ी आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे जॉब्स को लेके ना, जॉब स्कोप जो है आपकी, क्या जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, ये सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। और फ्यूचर का भी मीन्स लाइक रिटायरमेंट पेंशन, जो, जो जिसको जो जो डाउट रहता है, कहीं बोलते हैं सर merchant navy में कब किस एज में रिटायर होते हैं, किस एज में पेंशन मिलती है, तो ये सारे डाउट हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। वीडियो को अच्छे से देखिएगा। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं हम indian navy की। तो indian navy में भी मोरलेस विभाग वही होते हैं, डेक विभाग, इंजन विभाग। अगर आप जाओ deck side, engine side, it's up to you which side you want to join. Like when you are uh, filling your form initially, that time you are filling up कि आपको किधर जाना है। Same like that merchant navy में भी यही होता है। आप देखोगे तो आपको डीएनएस कोर्स करना है या फिर जीएमई करना है या जीपी रेटिंग करना है, तो दोनों का दोनों का मोटा मोटी सिस्टम सेम है, बट the difference is, सबसे बड़ा डिफरेंस जो मेजर डिफरेंस है, these are government jobs. जो indian navy हो गया, एयरफोर्स हो गया, आर्मी हो गया, ये गवर्नमेंट जॉब है, और merchant navy ये प्राइवेट जॉब है। कईयों को अभी भी डाउट क्लियर नहीं है, वो ध्यान से सुन ले और मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ लें अगर कुछ इसमें डाउट है। It's a private job. अब कई बोलेंगे सर प्राइवेट क्यों, सारा काम तो गवर्नमेंट का होता है, सारे सर्टिफिकेट हमें गवर्नमेंट से मिलते हैं। अगर आप देखा जाए COC, certificate of competency, CDC, सारा कुछ हमें DG shipping government of India में मिलता है। तो ये certificate documentation, yes you are right, it is provided by governments, but जो आपके क्या बोलते हैं कंपनीज हैं वो प्राइवेट कंपनीज हैं। आप प्राइवेट कंपनीज में सेल करते हैं। अभी जैसे आप इंजीनियरिंग कर रहे हो, सपोज that normal engineering की बात कर रहा हूं मैं, तो वो भी तो गवर्नमेंट से ही आपको सर्टिफिकेट मिलते हैं ना, वो तो प्राइवेट सर्टिफिकेट्स नहीं होते हैं। तो same like that certification part remains with government, but आपके जो ये क्या बोलते हैं जॉब है वो प्राइवेट है। यहाँ पे कोई डाउट ना रखें। अब कई बोलते हैं सर merchant navy में कितना पेंशन मिलता है, तो इस बात को ध्यान से सुन ले, यहाँ पे कोई भी पेंशन नहीं है, कोई भी पेंशन स्कीम नहीं है। पीएफ, यस पीएफ है वो क्रू लोगों के लिए है, ऑफिसर का मतलब अब ये कंपनी पे भी वेरी कर सकता है, बट हम लोग की कंपनी में ऑफिसर में नहीं है, क्रू लोग में पीएफ है। इंडियन कोस्ट में अगर आप सेल करते हो लाइक इंडियन शिपिंग में तो पीएफ हो सकता है, बट फॉरेन गोइंग में डाउट, मैं कंफर्म नहीं करूंगा। तो पीएफ, पीएफ समझते हो ना, पीएफ अमाउंट मतलब जितना आपका पीएफ यहाँ कट रहा है उतना कंपनी पे करेगी, that is called PF amount. तो यहाँ पे कोई कोई पेंशन नहीं है।
और अगर आप indian navy में करते हो या इंडियन एयरफोर्स में करते हो तो फिफ्टीन ट्वेंटी ईयर जो भी आपका जॉब टेन्योर है, जो भी जॉब पीरियड टाइम है, उसके बाद आपको सर्टन एक पेंशन मिलना चालू हो जाएगी। सपोज that आप indian navy में हैं, indian navy में आप रिटायर हो रहे हैं, किसी भी रैंक से हो रहे हैं, it doesn't matter whether you are retiring from officer side, whether you are retiring from chief cook और, uh, क्या बोलते हैं इसको, uh, नीचे इंजन इंजीनियर, किसी भी रैंक से रिटायर हो रहे हो, चाहे वो लोअर रैंक हो चाहे वो हायर रैंक हो, आपको पेंशन मिलेगी। अब सबकी पेंशन अलग अलग होती है, बट मिनिमम मेरे ख्याल से थर्टी फोर्टी थाउजेंड से स्टार्ट हो जाती है, जो कि सेवेंटी एट्टी थाउजेंड तक चलती होगी। तो yes, Indian navy, Indian army, Indian air force, इन सब में आपको पेंशन मिलेगी, बट मर्चेंट नेवी में यहाँ पे कोई पेंशन नहीं है। Job security, yes, Indian navy और डिफेंस गवर्नमेंट जॉब में जॉब सिक्योरिटी है, जल्दी आपको कोई निकालेगा नहीं अनटिल अनलेस कोई आपने बड़ा मिस्टेक ना कर दिया हो। बट यहाँ पे अगर आप जॉब की सिक्योरिटी कहोगे तो वो डिपेंड करता है मार्केट कैसा है। अभी मान लो शिपिंग बूम अप में है, कंपनी के पास काफ़ी सारे जहाज है तो आपको जॉब मिल रही है, कंपनी शट ऑफ हो गई, रिसेशन आ गया, तो यस वहाँ पे फिर जॉब की थोड़ी लैकनेस दिखाई देने लग जाती है, जॉब की कमी दिखाई देने लग जाती है। प्लस यहाँ पे आपको वेल परफॉर्मेंस करना होगा, मेडिकली फिट रहना होगा, टाइमली ज्वाइन करना होगा, टाइमली साइन ऑफ करना, मतलब लॉट ऑफ फैक्टर्स होते हैं। मेडिकल, मेडिकल एक बहुत बड़ा फैक्टर है। मेडिकल आपका हर बार मेडिकल है, हर बार मेडिकल है, जितनी बार आप ज्वाइन करोगे मेडिकल है। तो मेडिकल में अगर कुछ प्रॉब्लम है तो क्योंकि कंपनी के पास काफ़ी बंदे होते हैं, वो आपको क्यों लेगी, क्योंकि आप जो अनदर फाइव सिक्स मंथ है वो शिप पे रहने वाले हो, मिड ओशियन में या बीच में कुछ हो गया तो कोई भी कंपनी इस चीज़ को लेके बहुत बड़ा रिस्क नहीं लेती, क्योंकि फिर अगर कुछ हो गया तो उनको पोर्ट ऑफ रिफ्यूज़ लेना पड़ेगा। पोर्ट ऑफ रिफ्यूज़ का मतलब ये हुआ जैसे आप यूएस से जा रहे हैं, आप चाइना, बीच में आपको अफ्रीका की तरफ ले जाना पड़ेगा या जो नियरेस्ट पोर्ट होगा तो वहाँ पे आपको ले जाना पड़ेगा। तो वो उसमें कितने सारे एक्सपेंसेस होंगे, जो फ्यूल फिगर, जो तेल खर्च होता है, वन टन तेल का दाम मेरे ख्याल से five hundred six hundred dollar है, तो आपके ऊपर मान लो कंपनी थर्टी टन तेल खत्म कर देगी तो एटीन थाउजेंड डॉलर, ट्वेंटी थाउजेंड, उसके बाद ऑफ हायर, तो इतना सारा कंपनी एक्सपेंसेस क्यों उठाएगी। इसके लिए मेडिकली फिट होना बहुत ज़रूरी है। और मेडिकली फिट सिर्फ ना उसके लिए, आपकी हेल्थ के लिए भी ठीक है। अगर आप मेडिकली फिट नहीं है बीच मिड ओशियन में आप कुछ नहीं करेंगे। Of course there is a hospital, अभी तो बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, आप मेडिकल एडवाइस ले सकते हो, सब कुछ है, बट स्टिल जो प्रोफेशनल डॉक्टर होते हैं वो तो शोर में होते हैं। तो ये चीज़ मेरे को लगता है आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी ये बात। अगर नहीं आई है तो अभी समझ लो मेरे से, मैं हूँ, आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा। indian navy और वगैरह आर्मी एयरफोर्स में तो खैर लैंड पे ही रहते हैं। indian navy में अगर आप देखोगे तो उनकी छोटी छोटी शॉर्ट शॉर्ट सेलिंग होती है, कुछ हो गया, उनके पास डॉक्टर्स भी प्रोफेशनल होते हैं, सारी फैसिलिटीज रहती हैं। तो ये फ़र्क है indian navy में। अब सैलरी वाइज अगर आप देखोगे तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अगर आप indian navy में जाओगे तो सैलरी वाकई में कम है, कम है तो बोले मतलब it is sufficient for, जो उनके लिए तो सफिशियंट है, those who are serving in Indian ships उनके लिए सफिशियंट है, बट फिर भी हर किसी को चाहिए होता है कि भाई मैं ज़्यादा पैसे कमाऊं, तो इसके लिए पब्लिक मर्चेंट नेवी में स्विच ओवर करती है। मेनली मकसद है उसका पैसा कमाना। यहाँ पे आप अच्छा खासा अर्न कर सकते हो, बट हर चीज़ के फ़ायदे और नुकसान दोनों होते हैं। इसके ऊपर काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं आई है मेरी, बनाएंगे इसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे। तो ये बात यहाँ तक आपका, यहाँ तक आपके सारे डाउट क्लियर हो गए हैं। अब आते हैं रिटायरमेंट। रिटायरमेंट आपको मैंने बता दिया है, indian navy वगैरह में रिटायरमेंट की जो उम्र होती है वो 20 साल, आ, मतलब 20 साल आप सर्व करोगे या 15 साल करोगे तो आप रिटायरमेंट ले सकते हो। मर्चेंट नेवी में यहाँ कोई एज नहीं है, जब तक आप मेडिकली फिट हो, फिजिकली फिट हो, आप सेल कर सकते हो। After 60 year also you can sail, 61, 62, 65, depend करता है आपके ऊपर और कंपनी के ऊपर। समटाइम ज़्यादा ओल्ड पीपल को कंपनी लेती नहीं है, वाई दे विल टेक अगर उनको यंग बंदे, यंग जनरेशन के लोग मिल रहे हैं तो। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं वो वेरी करते हैं, वो डिपेंड करते हैं आपको कैरियर चूज करने से पहले कि भाई मुझे indian navy ज्वाइन करनी है या मर्चेंट नेवी ज्वाइन कर ली है। प्रीफरेबली मैं कहूँगा merchant navy is also not bad profession, it's a good profession अगर आप सब कुछ सही करते हैं। मैंने पहले ही बोला, आप अपने पैसे को अगर सेविंग करके रखेंगे, प्रॉपरली रखेंगे, एस I Ps वगैरह स्टार्ट कर दो, अपनी ये वाली क्या बोलते हैं रिटायरमेंट पॉलिसीज ले लो, पेंशन स्कीम ले लो, अगर इस तरीके से आप करते हैं there is no doubt it's okay, आप अर्न कर सकते हैं एंड अपना पेंशन स्कीम खुला सकते हैं, नथिंग एल्स। बट अगर आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है indian navy में अच्छी पोजीशन में, तो मैं कहूँगा वहाँ पे ज्वाइन कर लें। इट्स एक्चुअली गुड कि आप वहाँ ज्वाइन कर लेंगे, जितना आपकी जो रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से आपको फुलफिल पूरा मिलेगा। ज़्यादा के चक्कर में, ज़्यादा लालच के चक्कर में, कहते हैं ना लालच बुरी बला है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी जॉब वाइज सरकारी का आपको पता है, तो सरकारी और प्राइवेट के काम में भी डिफरेंस होता है। यहाँ पे मैं कुछ एक्सप्लेन नहीं करूँगा। एक आप चले जाओ सरकारी बैंक में एसबीआई में, और एक चले जाओ आप H D F C I C I C में, डिफरेंस आपको नज़र आ जाएगा। पैसा जमा कराने के लिए चले जाओ तो सेम इस तरीके से मैंने आपको बता दिया है। indian navy जो है गवर्नमेंट प्रोफेशन है and merchant navy private profession है। यहाँ पे एक शिप पे 24 टू 25 क्रू मेंबर होता है, जबकि indian navy में आप जाओगे तो वही 70-80 क्रू मेंबर मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि कितना डिफरेंस आ जाता है। तो गाइज यहाँ पे होपफुली मैंने शॉर्ट में आपको समझाने की कोशिश करी है और आपको समझ में आ गई होगी। चलिए गाइज फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।